हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से होंगे, बहुत अच्छे से ही अपनी पढ़ाई कर पा रहे होंगे। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल beatdneet पे। आज हम लोग करने वाले हैं audiobook क्लास 11 की शरीर द्रव तथा परिसंचरण। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आई होप कि ये ऑडियो बुक्स आप लोगों की रिवीजन में अच्छी खासी हेल्प कर रही होंगी और अगर आपकी रियल में ये हेल्प कर रही हैं तो एक लाइक तो बनता है, इसको लाइक कीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनकी भी इन ऑडियो बुक्स से रिवीजन करने में हेल्प हो सके। आई होप कि आप लोग मेरे वन मिनट biology के वीडियोस भी देख रहे होंगे जिनमें मैं पी वाई क्यूज़ बेस्ड टॉपिक पे एक मिनट में पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करती हूँ। आप लोगों को आई बटन में इसके लिंक मिल जाएंगे, उन्हें जा कर के देखिए और जिन टॉपिक्स पे आप पहले बनवाना चाहते हैं वीडियो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों के साथ में पी वाई क्यूज़ भी शेयर करूँ इन शॉर्ट्स वीडियोज़ के साथ में, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा। चलिए अब शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अध्याय 18, शरीर द्रव तथा परिसंचरण। अब तक आप यह सीख चुके हैं कि जीवित कोशिकाओं को ऑक्सीजन, पोषण, अन्य आवश्यक पदार्थ उपलब्ध होने चाहिए। ऊतकों के सुचारू कार्य हेतु अपशिष्ट या हानिकारक पदार्थ जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का लगातार निष्कासन आवश्यक है। अतः इन पदार्थों के कोशिकाओं तक से चलन हेतु एक प्रभावी क्रियाविधि का होना आवश्यक था। विभिन्न प्राणियों में इस हेतु अभिगमन के विभिन्न तरीके विकसित हुए। सरल प्राणी जैसे स्पंज व सिलेंट्रेट बाहर से अपने शरीर में पानी का संचरण शारीरिक गुहाओं में करते हैं, जिससे कोशिकाओं के द्वारा इन पदार्थों का आदान प्रदान सरलता से हो सके। जटिल प्राणी इन पदार्थों के परिवहन के लिए विशेष तरल का उपयोग करते हैं। मनुष्य सहित उच्च प्राणियों में रक्त इस उद्देश्य में काम आने वाला सर्वाधिक सामान्य तरल है। एक अन्य शरीर द्रव लसिका भी कुछ विशिष्ट तत्वों के परिवहन में सहायता करता है। इस अध्याय में आप रुधिर और लसिका ऊतक द्रव्य के संगठन एवं गुणों के बारे में पढ़ेंगे। इसमें रुधिर के परिसंचरण को भी समझाया गया है। 18.1 रुधिर। रक्त एक विशेष प्रकार का ऊतक है जिसमें द्रव्य, आधात्री मैट्रिक्स, plasma तथा अन्य संगठित संरचनाएं पाई जाती हैं। 18.1.1 plasma. प्रद्रव्य एक हल्के पीले रंग का गाढ़ा तरल पदार्थ है जो रक्त के आयतन लगभग 55% होता है। Plasma 90 टू 92% प्रतिशत जल तथा 6 टू 8% प्रोटीन पदार्थ होते हैं। फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन तथा एल्बुमिन plasma में उपस्थित मुख्य प्रोटीन है। फाइब्रिनोजन की आवश्यकता रक्त थक्का बनाने या स्कंदन में होती है। ग्लोबुलिन का उपयोग शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र तथा एल्बुमिन का उपयोग परासरणी संतुलन के लिए होता है।
plasma में अनेक खनिज आयन जैसे sodium ion, calcium ion, magnesium ion, HCO3, chloride ion इत्यादि भी पाए जाते हैं। शरीर में संक्रमण की अवस्था में होने के कारण ग्लूकोज, अमाइनो एसिड तथा लिपिड भी plasma में पाए जाते हैं। रुधिर का थक्का बनाने अथवा स्कंदन के अनेक कारक प्रद्रव्य के साथ निष्क्रिय दशा में रहते हैं। बिना थक्का और स्कंदन कारकों के plasma को सीरम कहते हैं। 18.1.2 संगठित पदार्थ। लाल रुधिर कणिकाएं यानी कि erythrocyte, श्वेताणु, ल्यूकोसाइट तथा platelets को संयुक्त रूप से संगठित पदार्थ कहते हैं और ये रक्त के लगभग 45% भाग बनाते हैं। इरेथ्रोसाइट यानी आरबीसी, ये लाल रुधिर कणिकाएं अन्य सभी कोशिकाओं से संख्या में अधिक होती हैं। एक स्वस्थ मनुष्य में कणिकाएं लगभग 50 से 50 लाख प्रति घन मिलीमीटर रक्त 5 से 5 5.5 मिलियन प्रति घन मिलीमीटर होती है। वयस्क अवस्था में लाल रुधिर कणिकाएं लाल अस्थि मज्जा में बनती हैं। अधिकतर स्तनधारियों की लाल रुधिर कणिकाओं में केंद्रक नहीं मिलते हैं तथा इनकी आकृति उभयावतल बाइकॉनकेव होती है। इनका लाल रंग एक लौह युक्त जटिल प्रोटीन हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण है। एक स्वस्थ मनुष्य में प्रति 100 ml रक्त में लगभग 12 से 16 ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है। इन पदार्थों की श्वसन गैसों के परिवहन में महत्वपूर्ण भूमिका है। लाल रक्त कणिकाओं की औसत आयु 120 दिन होती है। तत्पश्चात इनका विनाश प्लीहा यानी लाल रुधिर कणिकाओं के कब्रिस्तान में होता है, स्प्लीन it is. Leucocyte को हीमोग्लोबिन के अभाव के कारण तथा रंगहीन होने से श्वेत रुधिर कणिकाएं या WBC यानी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स भी कहते हैं। इसमें केंद्रक पाए जाते हैं तथा इनकी संख्या लाल रक्त कणिकाओं की अपेक्षा कम औसतन 6000 टू 8000 प्रति घन मिलीमीटर रक्त होती है। सामान्यतः ये कम समय तक जीवित रहती हैं। इनको दो मुख्य श्रेणियों में बांटा गया है, ग्रैन्युलोसाइट्स तथा एग्रैन्युलोसाइट्स। न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल कणिकाओं कणिकाणुओं के प्रकार हैं, जबकि लिम्फोसाइट तथा मोनोसाइट एग्रैन्युलोसाइट के टाइप्स हैं। श्वेत रुधिर कोशिकाओं में न्यूट्रोफिल संख्या में सबसे अधिक 60 टू 65 परसेंट तथा बेसोफिल संख्या में सबसे कम 0.5 टू 1 परसेंट होते हैं। न्यूट्रोफिल तथा मोनोसाइट 6 टू 8 परसेंट भक्षण कोशिका होती है जो अंदर प्रवेश करने वाले बाह्य जीवों को समाप्त करती है। बेसोफिल हिस्टामिन, सेरोटोनिन, हेपेरिन आदि का स्राव करती है तथा शोथकारी क्रियाओं में सम्मिलित होती है। इओसिनोफिल 2 टू 3 परसेंट संक्रमण से बचाव करती है तथा एलर्जी प्रतिक्रिया में सम्मिलित रहती है। लिम्फोसाइट 20 टू 25 परसेंट मुख्यतः दो प्रकार की है, बी तथा टी। बी और टी दोनों प्रकार की लिम्फोसाइट शरीर की प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी है। platelets को thrombocyte भी कहते हैं। ये मेगाकैरियोसाइट अस्थि मज्जा की विशेष कोशिका के टुकड़ों में विखंडन से बनती है। रक्त में इनकी संख्या 1.5 से 3.5 लाख प्रति घन मिलीमीटर होती है। platelets कई प्रकार के पदार्थ स्रावित करती है, जिनमें अधिकांश रुधिर का थक्का जमाने यानी स्कंदन में सहायक है। platelets की संख्या में कमी के कारण स्कंदन में विकृति हो जाती है तथा शरीर से रक्तस्राव हो जाता है।
18.1.3 रक्त समूह यानी ब्लड ग्रुप। जैसा कि आप जानते हैं, मनुष्य का रक्त एक जैसा दिखते हुए भी कुछ अर्थों में भिन्न होता है। रक्त के कई तरीके से सामूहीकरण किया गया है। इनमें से दो मुख्य समूह हैं, ए बी ओ तथा आर एच का उपयोग पूरे विश्व में होता है। 18.1.3.1 ए बी ओ समूह। ए बी ओ समूह मुख्यतः लाल रुधिर कणिकाओं की सतह पर दो प्रतिजन यानी एंटीजन की उपस्थिति या अनुपस्थिति पर निर्भर होता है। ये एंटीजन ए और बी हैं जो प्रतिरक्षा अनुक्रिया को प्रेरित करते हैं। इसी प्रकार विभिन्न व्यक्तियों में दो प्रकार के प्राकृतिक प्रतिरक्षी एंटीबॉडी मिलते हैं। प्रतिरक्षी वो प्रोटीन पदार्थ हैं जो प्रतिजन के विरुद्ध पैदा होते हैं। चार रक्त समूहों ए, बी, ए बी और ओ में प्रतिजन तथा प्रतिरक्षी की स्थिति को देखते हैं, जिसकी तालिका 18.1 में दिखाई गई है। यहाँ ब्लड ग्रुप हैं आपके A, B, A B and O. यहाँ पे लाल रुधिर कणिकाओं पर एंटीजन और plasma में प्रतिरक्षी एंटीबॉडीज़ और रक्तदाता समूह कौन-कौन से हैं ये आपको इस टेबल में दिखाया गया है। दाता एवं ग्राही अदाता के रक्त समूहों का रक्त चढ़ाने से पहले सावधानी पूर्वक मिलान कर लेना चाहिए, जिससे रक्त स्कंदन एवं आरबीसी के नष्ट होने जैसी गंभीर परेशानियां न हों। डोनर कंपैटिबिलिटी तालिका 18.1 में दी हुई है। ये आपकी डोनर कंपैटिबिलिटी दी हुई है यहाँ पे कि किस ब्लड ग्रुप को कौन सा डोनर ब्लड दे सकता है। उपरोक्त तालिका से यह स्पष्ट है कि रक्त समूह ओ एक सर्वदाता है जो सभी समूहों को रक्त प्रदान कर सकता है तथा रक्त समूह ए बी सर्व आदाता है, ग्राही है, जो सभी प्रकार के रक्त समूहों से रक्त ले सकता है। 18.1.3.2 आर एच समूह एक अन्य प्रतिजन एंटीजन आर एच है जो लगभग 80% मनुष्यों में पाया जाता है तथा ये आर एच एंटीजन रेसस बंदर में पाए जाने वाले एंटीजन के समान है। ऐसे व्यक्ति को जिसमें आर एच एंटीजन होता है को आर एच सहित यानी आर एच पॉजिटिव और जिनमें यह नहीं होता उन्हें आर एच नेगेटिव कहते हैं। यदि आर एच नेगेटिव के व्यक्ति के रक्त को आर एच सहित यानी आर एच पॉजिटिव के साथ मिलाया जाए तो व्यक्ति में R H antigen R H negative के विरुद्ध विशेष प्रतिरक्षी बन जाती हैं, अतः रक्त आदान प्रदान के पहले आर एच समूह को मिलना भी आवश्यक है। एक विशेष प्रकार की आर एच अयोग्यता को एक गर्भवती यानी आर एच नेगेटिव माता एवं उसके गर्भ में पल रहे भ्रूण को आर एच पॉजिटिव के बीच पाई जाती है। अपरा द्वारा पृथक रहने के कारण भ्रूण का आर एच एंटीजन संगर्भता में माता के आर एच नेगेटिव को प्रभावित नहीं कर पाता, लेकिन फिर भी पहले प्रसव के समय माता के आर एच नेगेटिव रक्त से शिशु को आर एच पॉजिटिव रक्त के संपर्क में आने की संभावना रहती है। ऐसी दशा में माता के रक्त में आर एच प्रतिरक्षी बनना प्रारंभ हो जाता है। ये प्रतिरोध में एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर देती हैं। यदि परवर्ती गर्भावस्था होती है तो रक्त से आर एच नेगेटिव भ्रूण के रक्त आर एच पॉजिटिव में आर एच प्रतिरक्षी का रिसाव हो सकता है और इससे भ्रूण की लाल रुधिर कणिकाएं नष्ट हो सकती हैं।
यह भ्रूण के लिए जानलेवा हो सकती है या उसे रक्तअल्पता यानी खून की कमी और पीलिया हो सकता है। ऐसी दशा में इरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस यानी गर्भ रक्ताणु कोरकता कहते हैं। इस स्थिति से बचने के लिए माता को प्रसव के तुरंत बाद आरएच प्रतिरक्षी का उपयोग करना चाहिए। 18.1.4 रक्त स्कंदन यानी रक्त का जमाव। किसी चोट या घात की प्रतिक्रिया स्वरूप रक्त स्कंदन होता है, ब्लड क्लॉटिंग। यह क्रिया शरीर के बाहर अत्यधिक रक्त को बहने से रोकती है। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है? आपने किसी चोट या घाव पर कुछ समय बाद गहरे लाल या भूरे रंग का झाग सा अवश्य देखा होगा। यह रक्त का स्कंदन या थक्का है जो मुख्यतः फाइब्रिन धागे के जाल से बनता है। इस जाल में मरे तथा क्षतिग्रस्त संगठित पदार्थ भी उलझे होते हैं। फाइब्रिन रक्त plasma में उपस्थित एंजाइम थ्रोम्बिन की सहायता से फाइब्रिनोजन से बनती है। थ्रोम्बिन की रचना plasma में उपस्थित निष्क्रिय प्रोथ्रोम्बिन से होती है, इसलिए थ्रोम्बोकाइनेज एंजाइम समूह की आवश्यकता होती है। ये एंजाइम समूह रक्त plasma में उपस्थित अनेक निष्क्रिय कारकों की सहायता से एक के बाद एक अनेक एंजाइमी प्रतिक्रिया की श्रृंखला से बनता है। एक चोट या घात रक्त में उपस्थित platelets को विशेष कारकों को मुक्त करने के लिए प्रेरित करती है, जिनसे स्कंदन की प्रक्रिया शुरू होती है। क्षतिग्रस्त ऊतकों द्वारा भी चोट की जगह पर कुछ कारक मुक्त होते हैं जो स्कंदन को आरंभ कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में कैल्शियम आयन की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। 18.2 लसीका lymph ऊतक द्रव्य। रक्त जब ऊतक की कोशिकाओं से होकर गुजरता है तो बड़े प्रोटीन अणु एवं संगठित पदार्थों को छोड़कर रक्त से जल एवं जल में घुलनशील पदार्थ कोशिकाओं से बाहर निकल जाते हैं। इस तरल को अंतराली द्रव्य या ऊतक द्रव्य कहते हैं। इसमें plasma के समान ही खनिज लवण पाए जाते हैं। रक्त तथा कोशिकाओं के बीच पोषक पदार्थ एवं गैसों का आदान प्रदान इसी द्रव से होता है। वाहिकाओं का विस्तृत जाल जो लसीका तंत्र यानी लिम्फेटिक सिस्टम कहलाता है, इस द्रव को एकत्र कर बड़ी शिराओं में वापस छोड़ता है। लसीका तंत्र में उपस्थित यह द्रव तरल को लसीका कहते हैं। लसीका एक रंगहीन द्रव है जिसमें विशिष्ट लिम्फोसाइट मिलते हैं। लिम्फोसाइट शरीर की प्रतिरक्षी अनुक्रिया के लिए उत्तरदायी हैं। लसीका पोषक पदार्थ, हार्मोन आदि के संवहन के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। आंत्र अंकुर में उपस्थित लैक्टियल वसा को लसीका द्वारा अवशोषित करते हैं। 18.3 परिसंचरण पथ, circulatory system या पाथ। यहाँ पे हमारे पास में दो तरह का परिसंचरण तंत्र होता है जो खुला एवं बंद होता है। खुला परिसंचरण तंत्र आर्थ्रोपोडा तथा मोलस्का में पाया जाता है, जिसमें हृदय द्वारा रक्त को रक्त वाहिकाओं में पंप किया जाता है, जो कि रक्त स्थानों में यानी कोटरों में खुलता है। एक कोटर वस्तुतः देह गुहा होती है। एनेलिडा तथा कशेरुकी में बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, जिसमें हृदय के रक्त का प्रवाह एक दूसरे से जुड़ी रक्तवाहिनियों के जाल में होता है। इस तरह का रक्त परिसंचरण पथ ज़्यादा लाभदायक होता है क्योंकि इसमें रक्त प्रवाह आसानी से नियमित किया जाता है। सभी कशेरुकी में कक्षों से बना हुआ पेशी हृदय होता है। मछलियों में दो कक्षीय हृदय होता है, जिसमें एक आलिंद तथा एक निलय होता है। उभयचरों तथा सरीसृपों रेप्टाइल का हृदय तीन कक्षों से बना होता है, जिसमें दो आलिंद तथा एक निलय होता है, जबकि मगरमच्छ पक्षियों तथा स्तनधारियों में हृदय चार कक्षों का बना होता है, जिसमें दो आलिंद तथा दो निलय होते हैं। मछलियों में हृदय विऑक्सीजनित रुधिर बाहर को पंप करता है, जो क्लोम द्वारा ऑक्सीजनित होकर शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है तथा वहां से भी ऑक्सीजनित रक्त हृदय में वापस आता है। इस क्रिया को एकल परिसंचरण कहते हैं। उभयचरों व सरीसृपों में बायां आलिंद क्लोम फेफड़ों त्वचा के ऑक्सीजन युक्त रक्त प्राप्त करता है तथा दाहिना आलिंद शरीर के दूसरे भागों में भी ऑक्सीजनित रुधिर प्राप्त करता है, लेकिन वे रक्त को निलय में मिश्रित कर बाहर की ओर पंप करते हैं। इस क्रिया को अपूर्ण दोहरा परिसंचरण कहते हैं। पक्षियों एवं स्तनधारियों में ऑक्सीजनित विऑक्सीजनित रक्त क्रमशः बाएं व दाएं आलिंदों में आता है, जहां से वह उसी क्रम में बाएं दाएं एवं बाएं निलयों में जाता है। निलय बिना रक्त को मिलाए इन्हें पंप करता है, अर्थात दो तरह के परिसंचरण पथ इन प्राणियों में मिलते हैं, अतः इन प्राणियों में दोहरा परिसंचरण पाया जाता है। अब हम मानव के परिसंचरण तंत्र का अध्ययन करते हैं। 18.3.1 ह्यूमन circulatory system. मानव परिसंचरण तंत्र, जिसे रक्त वाहिनी तंत्र भी कहते हैं, जिसमें कक्षों से बना पेशी हृदय, शाखित बंद रक्त वाहिनियों का एक जाल, रक्त एवं तरल समाहित होता है। रक्त इनमें बहने वाला एक तरल है, जिसके बारे में आप विस्तृत रूप के इस अध्याय के पूर्ववर्ती पृष्ठों में पढ़ चुके हैं। हृदय की उत्पत्ति मीजोडर्म से होती है तथा ये दोनों फेफड़ों के मध्य वक्ष गुहा में स्थित रहता है। ये थोड़ा सा बाईं तरफ झुका रहता है। ये बंद मुट्ठी के आकार का होता है। यह एक दोहरी भित्ति के झिल्ली में थैली हृदयावरणी द्वारा सुरक्षित होता है, जिसमें हृदयावरणी द्रव पाया जाता है। हमारे हृदय में चार कक्ष होते हैं, जिसमें दो कक्ष अपेक्षाकृत छोटे तथा ऊपर को पाए जाते हैं, जिन्हें आलिंद या एट्रिया कहते हैं। दो कक्ष अपेक्षाकृत बड़े होते हैं, जिन्हें निलय यानी वेंट्रिकल कहते हैं। एक पतली पेशी भित्ति, जिसे अंतर आलिंदी कहते हैं, दाएं एवं बाएं आलिंद को अलग करती है, जबकि एक मोटी भित्ति, जिसे अंतर निलयी कहते हैं, जो बाएं एवं दाएं निलय को अलग करती है। चित्र 18.2। अपनी अपनी ओर के आलिंद एवं निलय एक मोटे रेशी ऊतक, जिसे आलिंद निलय पट द्वारा पृथक रहते हैं। हालांकि इन पटों में से एक एक छिद्र होता है जो एक ओर के दोनों कक्षों को जोड़ता है। दाहिने आलिंद तथा दाहिने निलय के पर तीन पेशी पल्लों व वलनों से युक्त एक वॉल्व पाया जाता है। इसे ट्राइकस्पिड यानी त्रिवलनी कपाट या वॉल्व कहते हैं। बाएं आलिंद तथा बाएं निलय के रंध्र पर एक द्विपलनी कपाट मिट्रल वॉल्व पाया जाता है। दाएं तथा बाएं निलयों से निकलने वाले क्रमशः फुफ्फुसीय धमनी तथा महाधमनी का निकास द्वार अर्धचंद्र कपाटिकर सेमिल्यूनर वॉल्व से युक्त रहता है। ये हृदय के कपाट रुधिर को एक ही दिशा में जाने देते हैं, अर्थात आलिंद से निलय, निलय से फुफ्फुस धमनी या महाधमनी। कपाट वापसी या उल्टे प्रवाह को रोकते हैं। अब मैं आपको इसका डायग्राम दिखाती हूँ। ये ह्यूमन हार्ट है।
यह हृदय पेशियों से बना है। निलयों की भित्ति आलिंदों की भित्ति से बहुत मोटी होती है। एक विशेष प्रकार की हृदय पेशीन्यास जिसे नोडल ऊतक कहते हैं भी पाया हृदय में पाया जाता है। इस ऊतक का एक धब्बा दाहिने आलिंद के दाहिनी ऊपरी कोने पर स्थित रहता है, जिसे हम साइनोएट्रियल नोड कहते हैं। इस ऊतक का दूसरा पिंड दाहिने आलिंद के नीचे के कोने पर आलिंद निलयी पट के पास में स्थित होता है, जिसे हम एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड कहते हैं। नोडल रेशों का एक बंडल जिसे आलिंद निलय बंडल या एवी बंडल भी कहते हैं, अंतर निलय पट के ऊपरी भाग में आलिंद निलय पर्व से प्रारंभ होता है तथा शीघ्र ही दो दाईं व एवं बाईं शाखाओं में विभाजित होकर अंतर निलय पट के साथ पश्च भाग में बढ़ता है। इन शाखाओं से संक्षिप्त रेशे निकलते हैं जो पूरी निलयी पेशी विन्यास में दोनों तरफ फैले रहते हैं, जिसे हम परकिंजे फाइबर कहते हैं। नोडल ऊतक बिना किसी बाह्य प्रेरणा के क्रिया विभव पैदा करने में सक्षम होते हैं। इसे हम ऑटो एक्साइटेबल कहते हैं। हालांकि एक मिनट में उत्पन्न हुए क्रिया विभव की संख्या नोडल तंत्र के विभिन्न भागों में घट बढ़ सकती है। शिरा आलिंद पर्व सबसे अधिक क्रिया विभव पैदा कर सकती है। यहाँ एक मिनट में 70 से 75 क्रिया विभव पैदा करती है तथा हृदय का लयात्मक संकुचन यानी रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन को प्रारंभ करता है तथा बनाए रखता है। इसलिए इसे गति प्रेरक पेसमेकर कहते हैं। इससे हमारी सामान्य हृदय स्पंदन दर 70 टू 75 पर मिनट होती है, औसतन 72 बीट पर मिनट। 18.3.2 हृदय चक्र। हृदय काम कैसे करता है, आओ हम जानें। प्रारंभ में माना कि हृदय के चारों कक्ष शिथिल अवस्था में है तथा हृदय अनुशिथिलन अवस्था में है। इस समय त्रिवलन या द्विवलन कपाट खुलते हैं, जिससे वक्त रक्त फुफ्फुस शिरा तथा महाशिरा से क्रमशः बाएं तथा दाएं आलिंद में होता हुआ बाएं तथा दाएं निलय में पहुंचता है। त्रिवलन कपाट यानी ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड द्विवलन कपाट यानी बाइकस्पिड वॉल्व। अर्धचंद्र पट्टिका पाटिका में अवस्था में बंद रहती है। अब एस ए एन क्रिया विभव पैदा करता है जो दोनों आलिंदों के प्रेरित कर आलिंदन प्रकुंचन यानी एट्रियल सिस्टोल पैदा करती है। इस क्रिया से रक्त का प्रभाव निलय में लगभग 30% बढ़ जाता है। निलय में क्रिया विभव का संचालन आलिंद निलय तथा आलिंद निलय बंडल के द्वारा होता है, जहां से हिश के बंडल से इसे वेंट्रिकुलर मस्कुलेचर तक पहुंचाता है। इसके कारण निलय पेशियों में संकुचन होता है, अर्थात निलय प्रकुंचन इस समय आलिंद विश्राम अवस्था में जाते हैं। इसे आलिंद का अनुशिथिलन कहते हैं, जो आलिंद प्रकुंचन के साथ साथ होता है। निलयी प्रकुंचन निलयी दाब बढ़ जाता है, जिससे त्रिवलनी व द्विवलनी कपाट बंद हो जाते हैं। अतः रक्त विपरीत दिशा अर्थात आलिंद में नहीं आता है। जैसे ही निलयी दबाव बढ़ता है, अर्धचंद्र कपटिकाएं जो फुफ्फुसीय धमनी दाईं ओर तथा महाधमनी बाईं ओर पर स्थित होते हैं, खुलने के लिए मजबूर हो जाते हैं, जिसके रक्त इन धमनियों से होता हुआ परिसंचरण मार्ग में चला जाता है।
निलय अब शिथिल हो जाते हैं तथा इसे निलयी अनुशिथिलन कहते हैं। इस तरह निलय का दबाव या दाब कम हो जाता है, जिसे अर्धचंद्रक कपाटिका बंद हो जाती है, जिससे रक्त का विपरीत प्रवाह निलय में नहीं होता। निलयी दाब और कम होता है, अतः आलिंद में रक्त का दाब अधिक होने के कारण त्रिवलनी कपाट तथा द्विवलनी कपाट खुल जाते हैं। इस तरह शिराओं से आए हुए रक्त का प्रवाह आलिंद से पुनः निलय में शुरू हो जाता है। निलय तथा आलिंद एक बार पुनः, जैसा कि ऊपर लिखा गया है, शिथिलावस्था में चले जाते हैं। शिरा आलिंद पर्व पुनः क्रिया विभव पैदा करती है तथा उपरोक्त वर्णित से सारी क्रिया को दोहराती है, जिससे ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। एक हृदय स्पंदन के आरंभ से दूसरे हृदय स्पंदन के आरंभ होने के बीच के घटनाक्रम को कार्डियक साइकिल कहते हैं तथा इस क्रिया में दोनों आलिंद तथा दोनों निलयों का प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन सम्मिलित होता है, जैसा कि ऊपर वर्णन किया जा चुका है। हृदय स्पंदन एक बार में बहत्तर बार होता है और एक मिनट में बहत्तर बार होता है, अर्थात एक मिनट में कई बार हृदय चक्र होता है। इससे एक चक्र का समय पॉइंट एट सेकेंड निकाला जा सकता है। प्रत्येक हृदय चक्र में निलय सेवेंटी एम एल रक्त पंप करता है, जिसे प्रवाह आयतन कहते हैं। प्रवाह आयतन को हृदय दर से गुणा करने पर हृदय निकास कहलाता है। इसलिए हृदय निकास प्रत्येक निलय द्वारा रक्त की मात्रा को प्रति मिनट बाहर निकालने की क्षमता है, जो एक स्वस्थ मात्रा में पाँच हज़ार एम एल या पाँच लीटर होती है। हम प्रवाह आयतन तथा हृदय दर को बदलने की क्षमता रखते हैं, इसे हृदय निकास भी बदलता है। उदाहरण के तौर पर खिलाड़ी धावकों का हृदय निकास सामान्य मनुष्य से अधिक होता है। हृदय चक्र के दौरान दो महत्वपूर्ण ध्वनियां स्टेथोस्कोप द्वारा सुनी जा सकती हैं। प्रथम ध्वनि लब यानी त्रिवलनी तथा द्विवलनी कपाट के बंद होने से संबंधित है, जबकि दूसरी ध्वनि डब अर्धचंद्र कपाट के बंद होने से संबंधित है। इन दोनों ध्वनियों का चिकित्सीय निदान में बहुत महत्व है। 18.3.3 इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। आप शायद अस्पताल के टेलीविज़न के दृश्य से चिर परिचित होंगे। जब कोई बीमार व्यक्ति हृदयाघात के कारण निगरानी मशीन यानी मॉनिटरिंग मशीन पर रखा जाता है, तब आप पीप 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 की आवाज़ सुन सकते हैं। इस तरह की मशीन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ का उपयोग विद्युत विद्युत हृदय लेखक यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ईसीजी प्राप्त करने के लिए किया जाता है। 18.3 डायग्राम। ईसीजी हृदय के हृदय चक्र की विद्युत क्रियाकलापों का आरेखी प्रस्तुतिकरण है। बीमार व्यक्ति के मानक ईसीजी से प्राप्त करने के लिए मशीन से रोगी को तीन विद्युत लीड से दोनों कलाइयों तथा बाईं ओर की एड़ी जोड़कर लगातार निगरानी करके प्राप्त कर सकते हैं। हृदय क्रियाओं के विस्तृत मूल्यांकन के लिए तारों को सीने से जोड़ा जाता है। यहाँ हम केवल मानक ईसीजी के बारे में बताएंगे। ईसीजी के प्रत्येक चरमोत्कर्ष को पी से टी तक दर्शाया गया है, जो हृदय की विशेष विद्युत क्रियाओं को प्रदर्शित करता है। पी तरंग को आलिंद के उद्दीपन विध्रुवण के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, जिससे दोनों आलिंदों का संकुचन होता है। क्यू आर एस सम्मिश्र निलय के अध्रुवण को प्रस्तुत करता है, जो निलय के संकुचन को शुरू करता है। संकुचन क्यू तरंग के बाद शुरू होता है, जो संकुचन सिस्टोल की शुरुआत का द्योतक है।
टी तरंग निलय का उत्तेजना से सामान्य अवस्था में वापस आने की स्थिति को प्रदर्शित करता है। टी तरंग का अंत प्रकुंचन अवस्था की समाप्ति का द्योतक है, जो स्पष्टतया एक निश्चित समय में क्यू आर एस सम्मिश्र की संख्या गिनने पर एक मनुष्य के हृदय स्पंदन दर भी निकाली जा सकती है। यद्यपि तरह तरह के व्यक्तियों की ईसीजी संरचना एवं आकृति सामान्य होती है, इस आकृति में कोई परिवर्तन किसी संभावित असामान्यता तथा अथवा बीमारी को इंगित करती है, अतः यह इसकी चिकित्सीय महत्वता बहुत ज़्यादा है। 18.4 द्विसंचरण या डबल Circulation. रक्त अनिवार्य रूप से एक निर्धारित मार्ग से रक्तवाहिनियों, धमनियों एवं शिरा में बहता है। मूल रूप से प्रत्येक धमनी और शिरा में तीन परतें होती हैं। अंदर की परत शल्की, अंतराज अंतराच्छादित ऊतक, अंतःस्तर कंचुक, चिकनी पेशी एवं लचीले रेशे से युक्त मध्य कंचुक एवं कोलेजन रेशे से युक्त रेशेदार संयोजी ऊतक। बाह्य कंचुक शिराओं में मध्य कंचुक अपेक्षाकृत पतला होता है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि दाहिने निलय द्वारा पंप किया गया रक्त फुफ्फुसी धमनियों में जाता है, जबकि बाएं निलय से रक्त महाधमनी में आ जाता है। ऑक्सीजन रहित रक्त फेफड़ों में ऑक्सीजन युक्त होकर फुफ्फुस शिराओं में होता हुआ बाएं आलिंद में आता है। यह संचरण पथ फुफ्फुस संचरण कहलाता है। ऑक्सीजनित रक्त महाधमनी से होता हुआ धमनी धमनिकाओं तथा केशिकाओं यानी कैपिलरीज से होता हुआ ऊतकों तक जाता है और वहां से ऑक्सीजन रहित होकर शिरा, शिराओं तथा महाशिरा से होता हुआ दाहिने आलिंद में आता है। यह एक क्रमबद्ध परिसंचरण है। यह क्रमबद्ध परिसंचरण पोषक पदार्थ, ऑक्सीजन तथा अन्य जरूरी पदार्थों को ऊतकों तक पहुंचाता है तथा वहां से कार्बन डाइऑक्साइड तथा अन्य हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने के लिए ऊतकों से दूर ले जाता है। एक अनूठी संवहनी संबद्धता आहार नाल तथा यकृत के बीच उपस्थित होती है, जिसे यकृत निवाहिका परिसंचरण तंत्र हिपैटोपोर्टल सिस्टम कहते हैं। यकृत निवाहिका शिरा रक्त को इसके पहले के व क्रमबद्ध परिसंचरण में आंत्र से यकृत तक पहुंचाती है। हमारे शरीर में एक विशेष हृदय परिसंचरण तंत्र कोरोनरी सिस्टम पाया जाता है, जो रक्त सिर्फ को हृदय पेशी न्यास तक ले जाता है तथा वापस लाता है। ये आप डायग्राम देख सकते हैं 18.4 डबल Circulation का। 18.5 हृदय क्रिया का नियमन। हृदय की सामान्य क्रियाओं का नियमन अंतरिम होता है, अर्थात विशेष पेशी ऊतक नोडल ऊतक द्वारा स्वयं नियमित होते हैं, इसलिए हृदय को पेशीजनक यानी मायोजेनिक कहते हैं। मेड्यूला ऑब्लांगाटा के विशेष तंत्रिका केंद्र स्वायत्त तंत्रिका के द्वारा हृदय की क्रियाओं को संयमित कर सकता है। अनुकंपी तंत्रिकाओं से प्राप्त तंत्रीय संकेत हृदय स्पंदन को बढ़ा देते हैं व निलय संकुचन को सुदृढ़ बनाते हैं, अतः हृदय निकास बढ़ जाता है। दूसरी तरफ परानुकंपी तंत्रिका संकेत जो स्वचालित तंत्रिका केंद्र का हिस्सा है, हृदय स्पंदन एवं क्रिया विभव की संवहन गति कम करते हैं, अतः वह हृदय निकास को कम करते हैं। अधिवृक्क अंतस्थ का हार्मोन भी हृदय निकास को बढ़ा सकता है। 18.6 परिसंचरण की विकृतियाँ।
उच्च रक्तदाब, अति तनाव। अति तनाव रक्तदाब की वह अवस्था है जिसमें रक्त चाप सामान्यतः 120 बाई एट्टी से अधिक होता है। इस मापदंड में 120 ट्वेंटी mm Hg millimetre में मरकरी दबाव को प्रकंचन यानी पंपिंग दाब और 80 मिलीमीटर Hg को अनुशिथिलन या विराम काल रक्तदाब कहते हैं। यदि किसी का रक्तदाब बार बार मापने पर भी व्यक्ति 140 बाई नाइन्टी या इससे अधिक होता है तो वह अति तनाव प्रदर्शित करता है। उच्च रक्तचाप हृदय की बीमारियों को जन्म देता है तथा अन्य महत्वपूर्ण अंगों जैसे मस्तिष्क तथा वृक्क जैसे अंगों को प्रभावित करता है। हृदय धमनी रोग। हृदय धमनी रोग बीमारी या रोग को प्रायः एथेरोकांटी यानी एथेरोस्क्लेरोसिस के रूप में संदर्भित किया जाता है, जिसमें हृदय पेशी को रक्त की आपूर्ति करने वाली प्रवाहिनियां प्रवाहित करती हैं। यह बीमारी धमनियों के अंदर कैल्शियम, वसा तथा अन्य रेशी ऊतकों के जमा होने से होता है, जिससे धमनी के अवकाशिका सक्रिय हो जाती है। हृदयशूल, एंजाइना एंजाइना पेक्टोरिस भी कहते हैं। हृदय पेशी में जब पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है तब सीने में दर्द होता है, जो एंजाइना की पहचान है। हृदयशूल स्त्री या पुरुष दोनों में से किसी भी उम्र में हो सकता है, लेकिन मध्यावस्था तथा वृद्धावस्था में यह सामान्यतः होता है। यह अवस्था रक्त बहाव के प्रभावित होने से होती है। हार्ट फेल्योर। हार्ट फेल्योर वह अवस्था है जिसमें हृदय के शरीर के विभिन्न भागों की आवश्यकता अनुसार आपूर्ति नहीं कर पाता है। इसे कभी-कभी संकुलित हृदपात भी कहते हैं, क्योंकि फुफ्फुस का संकुलन हो जाना भी उस बीमारी का प्रमुख लक्षण है। हृदपात ठीक हृदयाघात की भांति नहीं होता, जहां हृदयाघात में हृदय की धड़कन बंद हो जाती है, जबकि हृदपात में हृदय पेशी को रक्त आपूर्ति अचानक अपर्याप्त हो जाने से यकायक क्षति होती है। समरी। कशेरुकी को पूरे शरीर में संचारित करते हैं, जिसके द्वारा आवश्यक पदार्थ कोशिकाओं तक पहुंचते हैं तथा वहां से अवशिष्टों को शरीर से बाहर निकालते हैं। दूसरा द्रव्य, जिसे लसिका ऊतक द्रव कहते हैं, भी कुछ पदार्थों को अभिगामित करता है। रक्त द्रव आधात्री यानी मैट्रिक्स, plasma तथा संगठित पदार्थों से बना होता है। लाल रुधिर कणिकाएं, श्वेत रुधिर कणिकाएं तथा प्लेटलेट संगठित पदार्थों का हिस्सा है। मानव का रक्त चार समूहों A, B, A B, O में वर्गीकृत किया गया है। इस वर्गीकरण का आधार लाल रुधिर कणिकाओं की सतह पर दो एंटीजन ए अथवा बी का उपस्थित अथवा अनुपस्थित होना है। दूसरा वर्गीकरण लाल रुधिर कणिकाओं की सतह पर आर एच घटक की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति पर जमा पर किया गया है। ऊतक की कोशिकाओं के मध्य एक द्रव पाया गया है जिसे ऊतक द्रव कहते हैं। इस द्रव को लसिका भी कहते हैं, जो रक्त के समान होता है, परंतु इनमें प्रोटीन कम होती है तथा संगठित पदार्थ नहीं होते हैं। सभी कशेरुकियों तथा कुछ अकशेरुकियों में बंद परिसंचरण तंत्र होता है। हमारे परिसंचरण तंत्र के अंतर्गत पेशीय पंपिंग अवयव, हृदय, वाहिकाओं का जाल तंत्र अतः द्रव, रक्त आदि सम्मिलित होते हैं। हृदय में दो आलिंद तथा दो निलय होते हैं। हृदय पेशी विन्यास स्व उत्तेजनीय होता है। शिरा आलिंद यानी एस ए एन अधिकतम संख्या में प्रति मिनट सत्तर से पचहत्तर मिनट क्रिया विभव को उत्पन्न करती है। इस कारण यह हृदय की गतिविधियों की गति निर्धारित करती है, इसलिए इसे पेसमेकर कहते हैं। आलिंद द्वारा पैदा किया गया विभव इसके बाद निलयों की आकुंचन का अनुकरण अनुशिथिलन द्वारा होता है। यह प्रकुंचन रक्त के आलिंद से निलयों की ओर बहाव के लिए दबाव डालता है और वहां से फुफ्फुसी धमनी तथा महाधमनी तक ले जाता है। हृदय की इस क्रमिक घटना को एक चक्र के रूप में बार बार दोहराया जाता है, जिसे हृदय चक्र कहते हैं। एक स्वस्थ व्यक्ति प्रति मिनट ऐसे बहत्तर चक्रों का प्रदर्शित करता है। एक हृदय चक्र के दौरान प्रत्येक निलय द्वारा सत्तर मिली रक्त हर बार पंप किया जाता है। इसे स्ट्रोक या विस्पंदन आयतन कहते हैं। हृदय के निलय द्वारा प्रति मिनट पंप किए गए रक्त आयतन को हृदय निकास कहते हैं और यह स्ट्रोक आयतन तथा स्पंदन दर के गुणक बराबर होता है। यह प्रवाह आयतन प्रति मिनट हृदय दर लगभग पाँच लीटर के बराबर होता है। हृदय में विद्युत क्रिया का आलेख इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के द्वारा किया जा सकता है तथा विद्युत हृदय आलेख को ईसीजी कहते हैं, जिसे जिसका चिकित्सीय महत्व है। हम पूर्ण दोहरा संचरण रखते हैं, अर्थात दो परिसंचरण तंत्र मुख्यतः फुफ्फुसीय तथा दैहिक होते हैं। फुफ्फुसीय परिसंचरण में ऑक्सीजन रहित रक्त को दाहिने निलय से फेफड़ों में पहुंचाया जाता है, जहां पर यह रक्त ऑक्सीजनित होता है तथा फुफ्फुसी शिरा द्वारा बाएं आलिंद में पहुंचता है। दैहिक परिसंचरण में बाएं निलय बाएं निलय से ऑक्सीजन युक्त रक्त को महाधमनी द्वारा शरीर के ऊतकों तक पहुंचाया जाता है। वहां से ऑक्सीजन रहित रक्त को ऊतकों से शिराओं के द्वारा दाहिने आलिंद में वापस पहुंचाया जाता है। यद्यपि हृदय व स्व उत्तेज्य होता है, लेकिन इसकी क्रियाशीलता को तंत्रिकी तथा हार्मोन की क्रियाओं से नियमित किया जा सकता है। और इसी के साथ ही आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। I hope ये audiobook आप लोगों की रिवीजन में ज़रूर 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 हेल्प करेगी। दोस्तों के साथ भी इसे ज़रूर शेयर करिएगा। और नेक्स्ट चैप्टर आपको कौन सा चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट audiobook में, तब तक के लिए tata bye bye. Just take care everyone, just stay tune with me, bye bye.